स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल computer dose में। आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं PKI क्या होता है, what is PKI, PKI के बारे में डिस्कस करेंगे, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि फ्यूचर में आप हमारा कोई वीडियो मिस ना कर पाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, PKI के बारे में जान लेते हैं PKI क्या होता है। तो यहाँ पे हमें दिया हुआ है PKI जो हमारा पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ये हमारा रूल्स है, policies, hardware, software and procedures needed to create, manage, distribute, use, stores and revoke digital certificate and manage public key encryption। यानी ये क्या काम करता है, हमारा जो है जो भी हमारे मैसेजेस वगैरह होते हैं, जो हमारे ईमेल्स वगैरह होते हैं, उनको रिवोक करने, स्टोर करने और उनको इनक्रिप्ट करने का काम करता है। The purpose of PKI is to facilitate the secure electronic transfer of information. जो हमारा इंफॉर्मेशन होता है उसको जो इलेक्ट्रॉनिक यानी ईमेल वगैरह होते हैं उनको ये सिक्योर करने का काम करता है। नेटवर्क एक्टिविटीज़ को चेक करता है, जैसे हमारा ई कॉमर्स हो गया, ई कॉमर्स में जैसे हम ऑनलाइन जो भी पेमेंट वगैरह करते हैं, इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं और कॉन्फिडेंशियल ईमेल वगैरह जो सेंड करते हैं तो उनको इनक्रिप्ट करने का काम करता है पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे हमारा एक कोई सेंडर होता है, सेंडर जब भी कोई मेल सेंड करता है तो उसको पब्लिक की के थ्रू इनक्रिप्ट किया जाता है, जो रिसीवर के पास पहुंचने के बाद private key के थ्रू वापस डिक्रिप्ट कर दिया जाता है। तो ये पब्लिक की जो होता है ये हमारे मेल को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, इनक्रिप्ट फॉर्म में ट्रांसलेट करने का काम करता है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं एक डायग्राम के थ्रू, यहाँ पे समझते हैं। तो यहाँ पे हमें ये डायग्राम दिया हुआ है जिसमें हमें दिखाया गया है, यहाँ पे ये सेंडर दिया हुआ है। सेंडर जो है हमारा एक प्लेन टेक्स्ट यहाँ पे टाइप करता है जिसको मेल के द्वारा सेंड किया जाएगा, उसको पब्लिक की के थ्रू इनक्रिप्ट फॉर्म में ट्रांसलेट किया जाता है, जो हमारा रिसिपिएंट जो है, रिसीवर जो है उसके पास पहुंचता है। पहुंचने के बाद उसको private key के थ्रू डिक्रिप्ट किया जाता है, जिससे डिक्रिप्ट होने के बाद उसको जो हमारा रिसिपिएंट यानी जो रिसीवर होता है वह उसको रीड कर पाता है। तो यहाँ पे पब्लिक की जो है ये यूज़ होती है, जो भी आपकी इंफॉर्मेशन होती है, ईमेल होती है, कोई भी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक इंफॉर्मेशन होगी उसको इनक्रिप्ट करने का काम करता है। और जो हमारा private key होता है ये क्या काम करता है, जब रिसीवर के पास इंफॉर्मेशन पहुंचती है तो उसको वापस डिक्रिप्ट करने का काम करता है। तो इस तरीके से हमारा पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर वर्क करता है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जैसे सेंडर है, सेंडर ने जो भी इंफॉर्मेशन सेंड करी उसको सबसे पहले मतलब पब्लिक की के थ्रू इनक्रिप्ट किया जाएगा, जो वापस आपका वहाँ रिसीवर के पास तक पहुँचेगा तो उसको वापस private key के थ्रू डिक्रिप्ट किया जाता है। तो इस तरीके से हमारा पूरा प्रोसेस जो है वो वर्क करता है। तो इसका जो यूज़ है पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर का, ये जो यूज़ है ये आपकी जो भी इंफॉर्मेशन होती है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में उसको इनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट करने का काम करता है, जिससे हमारी इंफॉर्मेशन सिक्योर रहती है। इसको हम सिग्नेचर डॉक्यूमेंट भी कहते हैं। जो हमारा सर्टिफिकेट होता है डिजिटल, तो उसको क्या कहते हैं, जो ईमेल वगैरह होता है ना उसको इनक्रिप्ट करने का काम करता है। तो चलिए, thanks for watching. यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.